जैसा कि हमने अभी देखा, ये क्या है कि multiple if statements. तो इस बेस पे हम एक example कर देखते हैं। यहाँ पे क्या है कि check if number is divisible by three two three five and seven. अब हमें क्या है कि एक नंबर यूज़र से लेना है और हमें चेक करना है कि क्या वो नंबर टू से डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है, फाइव से है, सेवन से है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें हर कंडीशन मतलब हर बार हमें जो है कंडीशन चेक करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हमें इफ़ इफ़ क्यों, क्योंकि अगर पहला वाला अगर फॉल्स भी हो जाता है तो भी हमें दूसरा वाला चेक करना है। यानी कि अगर कोई नंबर टू से डिविजिबल नहीं है तो इसका मतलब कि हम थ्री से भी चेक करेंगे। ऐसा नहीं है कि टू से डिविजिबल नहीं है तो थ्री से भी नहीं होगा। तो इसलिए यहाँ पे multiple if statements की ज़रूरत पड़ेगी। अब क्या है कि नंबर हमने लिया, नम में स्टोर कर लिया इफ़ नम, और ये क्या है हमारा वो मॉडुलस ऑपरेटर, ये क्या करता है, रिमाइंडर देता है। तो अगर कोई भी नंबर अगर डिवाइड करते हैं किसी भी नंबर से और अगर हमारा जो रिमाइंडर है ज़ीरो आता है तो इसका मतलब कि हमारा जो नंबर है डिविजिबल है। क्लियर? कोई भी नंबर को अगर किसी दूसरे नंबर से डिवाइड करते हैं और अगर उसमें रिमाइंडर ज़ीरो आता है यानी कि वो नंबर मतलब डिविजिबल है। ठीक है, तो अब वही कंडीशन हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, if number is divisible by two. कोई भी नंबर अगर दो से डिवाइड करते हैं और उसका रिमाइंडर ज़ीरो आता है यानी कि दो से डिविजिबल है, तो हमने प्रिंट कर दिया percent D is divisible by two. यहाँ पे परसेंट डी ऐसे भी हम लिख सकते हैं number is divisible by two, लेकिन थोड़ा सा प्रोग्राम अच्छा दिखने के लिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे नम यानी परसेंट डी की जगह पे नम है। तो अब यूज़र अगर ट्वेल्व देगा तो हम अगर लिखेंगे कि नंबर इज़ डिविजिबल तो आउटपुट क्या आएगा कि number is divisible by two. लेकिन इस केस में आउटपुट क्या आएगा कि यूजर ने अगर बारह दिया है तो वो आएगा कि twelve is divisible by two, right. अब क्या है, आ, दूसरा चेक करते हैं कि if num is divisible by three, तो अब चेक करेंगे तो फिर यहाँ पे क्या होगा, अगर डिविजिबल होगा तो number is divisible by three. इसी तरह तरीके से आप खुद से दो और जो फाइव और सेवन के लिए लिख सकते हो। मैं यहाँ पे स्पेस कम था इसलिए मैंने छोड़ दिया। तो यहाँ पे हमने प्रोग्राम क्लोज कर लिया। यहाँ पे आपको कंप्लीट कर लेने हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, multiple, ये क्या था, multiple if statement, इससे रिलेटेड हमारा ये प्रोग्राम था। यहाँ पे आपको लिखना है तो इसको लिख सकते हो।